अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये गाड़ी है रेनॉल्ट डस्टर। इसमें हमने कंप्रेसर भी लगाया और आगे आप देख रहे हो नमा कंडेंसर भी लगाया। अंदर हेड प्रेशर बहुत आ रहा है, तो इसके वजह से हमने क्या किया, एक फ़ैन लगाया बाहर से। ये कंपनी फिटेड फ़ैन है नहीं, ये हमने बाहर से लगाया जुगाड़ करके। तो ये सिर्फ डस्टर के लिए नहीं, कोई से भी गाड़ी में आप ये फ़ैन यूज़ कर सकते हो। तो इस फ़ैन को यूज़ करने के लिए आपको एक रिले का ज़रूरत पड़ेगा, जो हमने यूज़ किया है डुअल हेडलाइट रिले। ये रिले यूज़ करके आप इस फ़ैन का कनेक्शन दे सकते हो। इसका जो मेन सप्लाई होगा कंप्रेसर से दिया है हमने। जो कंप्रेसर जब ऑन होगा तब हमारे रिले ऑन होगा। रिले ऑन होने के बाद हमारा जो फ़ैन है फ़ैन भी ऑन हो जाएगा। इसका फ़ैन का ग्राउंड हमने यहाँ से दे दिया, कनेक्शन रिले से दे दिया। चलो दिखा देते हैं आपको एनिमेशन करके जो इसका रिले का कनेक्शन हमने कैसे किया।
ये सर्किट यूज़ करने के लिए एक चाहिए हमारे को एसी रिले, जहाँ से एसी एक रिले ऑन होने से एक वायरिंग आएगा हमारा कंप्रेसर में, जो कंप्रेसर हमारा ऑन करेगा। उसके बाद चाहिए एक सिक्स पिन रिले। आप इसको फोर पिन रिले भी यूज़ कर सकते हो। मैंने इसमें सिक्स पिन रिले यूज़ किया क्योंकि दुकान पर सिक्स पिन रिले ही अवेलेबल था, फोर पिन रिले नहीं था। आप फोर पिन के जगह सिक्स पिन रिले या सिक्स पिन के जगह फोर पिन रिले कोई भी यूज़ कर सकते हो। इसमें होता क्या है, सिक्स पिन रिले में दो रिले होता है, तो हमने दोनों रिले को ही आपस में जोड़ दिया इसमें, ठीक है। उसके बाद एक condenser fan, जो फ़ैन आप लगाओगे वो फ़ैन चाहिए, और बैटरी का नेगेटिव और पॉजिटिव चाहिए। बस इतना सा बहुत ही सिंपल सर्किट है। आपको क्या करना है, इस रिले में जो पॉजिटिव सिग्नल है सबसे पहले बैटरी के साथ उसको पॉजिटिव में लगा देना है, ठीक है। उसके बाद दूसरा वायर जो होगा ये ब्लैक कलर का वायर भी हो सकता है। हर एक रिले में जो वायरिंग होता है वो अलग अलग होता है, मगर इसका मैकेनिज्म सारा सेम होता है। तो ये वाला वायरिंग में आपको बैटरी का नेगेटिव दे देना है। नेगेटिव देने के बाद ये वाला वायरिंग और ये वाला वायरिंग बचा हुआ है हमारे पास। अब क्या होगा, जब हम अंदर से एसी पैनल से हम एसी ऑन करेंगे, एसी ऑन करने के बाद एसी रिले हमारा ऑन होगा। एसी रिले ऑन होने के बाद यहाँ से एसी रिले ऑन होने के बाद एक वायरिंग आएगा सीधा हमारा कंप्रेसर में, तो कंप्रेसर हमारा इंगेज हो जाएगा। तो कंप्रेसर जब हमारा ऑन हो जाएगा तब हम क्या करेंगे, इस कंप्रेसर का ये जो वायर है बीच में से आ रहा है, यहाँ से वायर को थोड़ा सा छील लेंगे, थोड़ा सा ब्रेक कर देंगे। ब्रेक करके एक वायर क्या करेंगे, सीधा यहाँ से जॉइन करके इस रिले में इसमें दे देंगे, दोनों पिन में दे देंगे। दोनों पिन में ये वाला वायरिंग जो होगा हमारा इनपुट, मतलब यहाँ से रिले सोर्स लेगा, मतलब सप्लाई यहाँ से लेगा, यहाँ से पॉजिटिव और यहाँ से नेगेटिव ले लिया। अब ये रिले पॉजिटिव नेगेटिव और ये सप्लाई जब ले लिया तब आपका रिले एक्टिवेट हो जाएगा।
रिले एक्टिवेट होने के बाद यहाँ से ये वाला जो वायरिंग होगा, ये वाला वायरिंग से एक वायरिंग सीधा निकलेगा हमारा radiator fan में पॉजिटिव सिग्नल के थ्रू। तो पॉजिटिव सिग्नल के थ्रू ये वाला वायरिंग जो होगा हमारा होगा आउटपुट, मतलब यहाँ से इनपुट होगा, यहाँ से आउटपुट करके भेज देगा, ठीक है। और इसका जो condenser fan का ग्राउंड है, ग्राउंड हम गाड़ी में किसी भी जगह में लगा सकते हैं, तो हमारा condenser fan ऑन हो जाएगा। इस condenser fan को फ़ैन के लिए एक छोटा सा सर्किट है, खूब बहुत बड़ी सर्किट है नहीं। तो इस फ़ैन को यूज़ क्यों किया जाता है, जब आपका radiator fan में कोई दिक्कत आ रहा है या radiator fan सही से काम नहीं कर रहा है या कभी-कभी चलता है कभी-कभी बंद हो जाता है, तो वो फ़ैन को आपको सबसे पहले सही करना है। अगर वो बार-बार ऐसे दिक्कत कर रहा है तो आपको एक condenser fan लगवा सकते हो, ऐसा कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। जैसे इनोवा में लगा सकते हो, फॉर्चूनर में, डस्टर में, बाकी और गाड़ी में अगर जगह है तो आप लगा सकते हो, क्योंकि फ़ैन आप जितना लगाओगे गाड़ी के अंदर आपका एसी का कूलिंग उतना ही बढ़िया करेगा। अब होता क्या है, कभी-कभी ऐसा भी होता है कोई देसी कंडेंसर मिल जाता है, देसी कंडेंसर से इतना मतलब कूलिंग सही नहीं आता, तो आप एक फ़ैन लगा के थोड़ा बहुत कर सकते हो, मगर देसी तो देसी होता है। आप जितना हो सके ओरिजिनल काम में original fitting, original compressor, original condenser ही लगाया करो। ये मतलब बहुत ही ये फ़ैन यूज़ करना बहुत ही इमरजेंसी में आप यूज़ करते सकते हो, ऐसा नहीं जो मतलब गाड़ी सही है आप लगा दो, ठीक है। मतलब इमरजेंसी में अगर आपका लिक्विड पाइप के अंदर हीट प्रेशर बहुत बढ़ रहा है, फ़ैन आपका सही से काम नहीं कर रहा है, तो आप ये फ़ैन लगा सकते हो। मतलब मैं इमरजेंसी के लिए बना के रखा। जैसे जो डस्टर गाड़ी है, डस्टर गाड़ी में एक लगाया लगाना पड़ता है, क्योंकि उसमें डबल यूनिट जिसमें होता है ना, तो उसमें कूलिंग बढ़िया नहीं करता, तो इसके लिए एक condenser fan लगाया जाता है। I hope आपको इस वीडियो अच्छा लगा होगा। चलो मिलते हैं नया एक वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम।